हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain study material में। और यहाँ पर देखिए आज हम बात करेंगे Polytechnic 4th Semester के Subject. यहाँ पर देखिए सी एस सेकेंड यानी कम्युनिकेशन स्किल सेकेंड, और यहाँ पर जो इसका Chapter है 4 टेंस। ओके, यहाँ पर देखिए जो Chapter 4 है टेंस, इससे देखिए रिलेटेड आज जो भी डाउट है, जो भी आप, आप कन्फ्यूजन है, सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए जो ये, अ, टेंस है, ठीक है, ये Chapter 4 है किसका, यूनिट फर्स्ट का। ठीक है, फंक्शनल ग्रामर जो कि फर्स्ट यूनिट है, ये आज पूरा का पूरा क्या होगा, इसका द एंड हो जाएगा। ठीक है, और एकदम ध्यान से पढ़िए, एकदम ध्यान से रिवाइज कर लीजिए पूरा जो यूनिट फर्स्ट है, इससे आपका बहुत नंबर आपका, इससे बहुत मार्क्स पुटअप होते हैं एग्जाम में। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है जो फंक्शनल ग्रामर की जो यूनिट है। ठीक है, इसको एक बार रिवाइज भी कर लीजिए, सारा कुछ ये आज ख़त्म हो गया समझ लीजिए। आज फंक्शनल ग्रामर की पूरी यूनिट एकदम ख़त्म हो गई है। ठीक है, यहाँ पर देखिए Last Lecture होने वाला है, इसका द एंड हो जाएगा इस, अ, Chapter 4 का टेंस का, यानी जो फंक्शनल ग्रामर है ये भी द एंड हो जाएगा आज। तो यहाँ पर देखिए, आ, ये आपका जो इस Chapter से अगर हम बात करें ओनली इस Chapter से, तो आपका सिक्स से एट, अ, सिक्स टू एट मार्क्स आपका इससे गेन होता है एग्जाम में। ठीक है, पुटअप होता है क्वेश्चन 6 से 8, अ, मार्क्स का। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Chapter है आपका टेंस। ओके, तो यहाँ पर देखिए चलते हैं सीधा, एक चीज़ और जान लीजिए सभी स्टूडेंट, देखिए आप लोग टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए ताकि सभी जो पीडीएफ है वो आपको वहीं पर प्रोवाइड होगा। जो स्टूडेंट नए हैं, ज्वाइन नहीं है, तो वो ज्वाइन हो जाएं जल्दी से, ताकि वहाँ से पीडीएफ का एडवांटेज ले सकें। और इंस्टा को भी फॉलो करके रखिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आएगी वहाँ पर आपको पता चल जाएगी। और देखिए, अ, वहाँ पर क्या होगा, आप स्टडी को लेकर मोटिवेट भी ऑलवेज रहेंगे। ठीक है, तो चलते हैं सीधा Chapter 4 जो टेंस है। तो यहाँ पर देखिए आज हम बात करेंगे यहाँ पर फ्यूचर टेंस। ठीक है, ओनली और ओनली फॉर फ्यूचर टेंस की, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो हमारा, यहाँ पर देखिए जो हमारा यहाँ पर टेंस था पास्ट एंड प्रेजेंट, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है, उसके रूल्स जितने भी हैं सारे कुछ कंप्लीट हो गया है। ठीक है, जितना भी डाउट था। अब यहाँ पर जो आज हम डिस्कस करेंगे एंड Last Lecture है यहाँ पर देखिए फ्यूचर टेंस की। ठीक है, फ्यूचर टेंस के जितने भी रूल्स होंगे, क्या होता है फ्यूचर टेंस, इसमें क्या-क्या रूल्स फॉलो करना है आपको, एग्जाम में किस प्रकार का क्वेश्चन यहाँ पर पुटअप होगा, सारा कुछ यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर इस, इसके बाद हम यहाँ पर इसके रूल्स को डिफाइन करेंगे, किस क्या रूल्स है, कहाँ पर किस चीज़ का यूज करना है। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने क्वेश्चंस को, अ, आंसर्स को, अ, सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो future indefinite tense. Okay, future indefinite tense क्या होता है, यानी कि सिंपल, अ, फ्यूचर, अ, ये हमारा क्या हो जाएगा, सिंपल फ्यूचर टेंस भी इसको कह सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए इसका पहले मीन्स जान लेते हैं, उसके बाद जो रूल्स है सेंटेंस के अकॉर्डिंग इसको भी हम डिस्कस करेंगे डिटेल्स में एकदम देखेंगे। यहाँ पर सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, this tense is use to refer to और Indicate something that hasn't happened at the times of speaking और राइटिंग। ओके, यानी कि ये जो टेंस है इसका यूज़ अगर हम बात करें, ठीक है, तो ये उस चीज़ को इंडिकेट, एक मतलब ऐसी चीज़ को इंडिकेट करता है जो क्या होता है उस, उस मतलब हुई ही नहीं है, ठीक है, उस आ, समय हुई ही नहीं है, एक प्रकार से उस समय नहीं हुई है फिर भी उसको इंडिकेट कर रहा है। Okay, simple future tense commonly formed with, यहाँ पर देखिए the use of words will and shall. अब देखिए हम फ्यूचर टेंस जो है, ठीक है, जो फ्यूचर सिंपल फ्यूचर टेंस है, इसका कॉमनली हम किस प्रकार से यूज करेंगे, हम अपने रिक्वायर्ड टेंस के एक, एक प्रकार से जो भी हम सेंटेंस क्रिएट करेंगे उसके अकॉर्डिंग ही हम विल और सेल का यूज़ कर देंगे। आमतौर पर हम इसका यूज़ एकदम नीड नीड टेंस के अकॉर्डिंग या नीड सेंटेंस के अकॉर्डिंग हम इसका यूज विल या सेल का यूज़ करते हैं अलग-अलग तौर पर, ठीक है। तो इसका ये मीन्स है। अब देखिए यहाँ पर हम जो सेंटेंस है, ठीक है, इसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सेंटेंस में देखिए आपके यही चार इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। ये जो चार आपके सेंटेंस में आ जाते हैं, यही चार से आपका एग्जाम में आ जाता है क्वेश्चन, ठीक है। इसी इन्हीं चार से आपका एग्जाम में पुटअप होता है कि जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो। तो इसको ध्यान से देखिएगा, जितने भी हम रूल्स यहाँ पर आपको बताएंगे। तो देखिए सबसे पहले assertive sentence, okay, assertive, negative and last second third जो है हमारा इंट्रोगेटिव एंड लास्ट जो है वो इंट्रोगेटिव निगेटिव, यानी इन दोनों का कॉम्बिनेशन। ओके, यहाँ पर देखिए इन दोनों का क्या है, कॉम्बिनेशन है, इंट्रोगेटिव निगेटिव। तो बहुत ही इजी है और आपको एकदम माइंडसेट करके चलना है ताकि आपको दोबारा से इसको पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। तो सबसे पहले देखिए आप ये जानते हैं कि जो हमारा फ्यूचर टेंस होता है उसमें विल और शैल का यूज़ होता है, ठीक है, ये तो आपको कंफर्म है। उसके बाद यहाँ पर देखिए, तो अब हम चलते हैं सीधा रूल्स को देखिए। Subject पहले हमारा होगा, जस्ट उसके बाद क्या होगा, विल और शैल यूज हो जाएगी, यानी हेल्पिंग वर्ब यूज हो जाएगी। उसके बाद जो हमारा यहाँ पर जो वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है, तो फर्स्ट फॉर्म यहाँ पर यूज हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद प्लस आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा, डैश डैश करके आप उसको फुल स्टॉप वहाँ पर लगा देंगे। ओके, तो ये आपका हो गया असर्टिव सेंटेंस। ओके, तो असर्टिव सेंटेंस का जितना भी रूल्स है अभी हम देखिए आपको एग्जांपल के अकॉर्डिंग भी आपको इसको डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट है निगेटिव। अब निगेटिव में देखिए कुछ नहीं करना, जो आपका असर्टिव सेंटेंस का जो रूल्स था, ठीक है, जो रूल्स है उसमें उसके देखिए उसमें क्या है, हेल्पिंग वर्ब के बाद आपको, यानी कि जो आप वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म उससे पहले आपको क्या करना है, आपको नॉट यूज़ कर देना है। हेल्पिंग हेल्पिंग वर्ब आपकी ये विल और सेल है, विल और सेल के बाद आपको नॉट यूज़ कर देना है, तो आपकी जो निगेटिव सेंटेंस है ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, निगेटिव सेंटेंस में। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव क्या करना है, हमने आपको बताया इंट्रोगेटिव में कोई सा भी हो आपको करना क्या है।
इंट्रोगेटिव में करना ये है कि जो भी आपका Subject, जो आपका Subject होगा, ठीक है, उससे पहले आप हेल्पिंग वर्ब रख देंगे, आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपका असर्टिव सेंटेंस की तरह ही, ही है एकदम, लेकिन आपको क्या करना है, जो आपका Subject है उससे पहले आपको हेल्पिंग वर्ब रख देना है, तो यानी कि ये हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखिए विल और shall plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म और प्लस डैश डैश करके जो आपका ऑब्जेक्ट होगा और बाकी आपका फुल स्टॉप, ए सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा दीजिएगा क्योंकि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है और क्वेश्चन मार्क बहुत ही कंपलसरी है। आप क्वेश्चन मार्क अगर नहीं लगाते हैं तो आपके जो मार्क्स हैं वो भी आपके कट हो सकते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंस में आप क्या करना है, आप देखिए निगेटिव इंट्रोगेटिव भी है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है, इंट्रोगेटिव निगेटिव। तो अब इसमें क्या करना है, नॉट लग जाएगा। तो बस आपको रूल्स आपका यही वाला है, ठीक है, इंट्रोगेटिव वाला, बस आपको Subject के बाद नॉट यूज़ कर देना है। बाकी आपका इसमें भी क्या होगा, क्वेश्चन मार्क लगाना है, इन दोनों में याद रखेंगे आप, ठीक है। तो ये आपका रूल्स होता है ख़त्म। अब हम इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें तो एक ही एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, उसमें सारा का सारा आपको जो डाउट है वो आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए चलते हैं एग्जाम्पल पर। तो एग्जाम्पल क्या है, तो यहाँ पर देखिए इस सेंटेंस में जैसा कि हम जानते हैं कि जो फ्यूचर इंडेफिनिट है इसमें क्या होता है, गा गी गे इस टाइप से आपका लास्ट में आपका शो होता है, ठीक है। तो जैसे हमने एक, कोई एग्जांपल लिया, ठीक है, जिसके अकॉर्डिंग आपको समझ में आ जाए, तो मैंने क्या लिया कि देखिए यहाँ पर एक एग्जांपल, जैसे देखिए मैंने ले लिया कोई एग्जांपल, मैं कानपुर जाऊंगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका, देखिए I shall go to Kanpur, ठीक है, I shall go to Kanpur. अब ये हमारा देखिए, ये तो हमारा Subject हो गया, ये हमारी हेल्पिंग वर्ब हो गई, ये देखिए विल या शैल जो भी है, लेकिन यहाँ पर शैल यूज़ हुआ क्योंकि आई और वी के साथ आप जानते हैं कि शैल यूज़ हो जाता है, बाकी अदर के साथ आपका जो भी रिमेनिंग, अ, है आपका उसके साथ आपका विल यूज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आई शैल और ये आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई जाने की, तो I shall go to Kanpur. अब इसको निगेटिव में कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना है, हमने आपको बताया कि शैल या विल के बाद हम नॉट अगर यूज़ कर दे तो हमारा नेगेटिव कन्वर्ट हो जाता है। तो I shall not go to Kanpur, तो ये हमारा कन्वर्ट हो गया नेगेटिव सेंटेंस में। अब हम इंट्रोगेटिव की अगर हम बात करें तो इंट्रोगेटिव में देखिए हमारा क्या हो गया, इंट्रोगेटिव में हम, अ, जो हेल्पिंग वर्ब है इसको हम पहले ले लें, यानी कि शैल हमारा पहले आ जाएगा। और देखिए तो ये हमारा सिंपल के लिए अभी हम इसको हटा देते हैं क्योंकि हमारा सिंपल यहाँ पर देखिए इंट्रोगेटिव है, ठीक है, निगेटिव नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे इसको, shall I go to Kanpur, क्या है, क्या मैं कानपुर जाऊंगा, ठीक है।
अब क्या से शुरू हो गया, यानी कि हेल्पिंग वर्ब पहले आ गई तो हमारा इंट्रोगेटिव में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब इंट्रोगेटिव नेगेटिव में अगर हम बात करें तो अब यहाँ पर कुछ नहीं करना है, जो भी इंट्रोगेटिव हमने बनाया उसके बाद उसके उसमें क्या करेंगे, नॉट नॉट मेंशन कर देंगे, हमारा इंट्रोगेटिव नेगेटिव कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पर, देखिए shall I not go to Kanpur, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा कन्वर्ट हो गया इंट्रोगेटिव नेगेटिव में, तो हम नॉट मेंशन कर देंगे ये इंट्रोगेटिव में, तो हमारा क्या हो जाएगा, वो इंट्रोगेटिव नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसी प्रकार से एक एग्जांपल और हम ले लेते हैं यहाँ पर, देखिए एक एग्जांपल और ले ले, ले लेते हैं, उसका आप लोग असर्टिव का रूल्स आप लोग को बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपको उसका बताना है। तो मैंने क्या लिया, को मैंने कोई एक एग्जाम्पल आपको दे दिया कि मैंने क्या कहा कि बच्चे मैच खेल रहे हैं, ठीक है, खेलेंगे, ठीक है। तो बच्चे मैच खेलेंगे तो इसका क्या बन जाएगा, तो the children will play the match, ठीक है। तो आपका जब ये बन गया तो आप एक प्रकार से असर्टिव तो आपका कन्वर्ट हो गया, ठीक है। वही चीज़ हमारा क्या है, असर्टिव है। अब आपको नॉट एक प्रकार से जो नेगेटिव सेंटेंस है वो आपको बताना है और इंट्रोगेटिव भी आपको बताना है। तो देखते हैं कौन सबसे पहले, कौन स्टूडेंट सबसे पहले बताता है। तो एक बार मैं फिर से बोल दे रहा हूँ कौन सा आपका एग्जाम्पल है। तो बच्चे मैच खेलेंगे, ठीक है, यानी कि जो बच्चे हैं वो मैच खेलेंगे। तो द चिल्ड्रेन आपको बता दिया है, देखिए the children will play the match, okay. तो अब इसका आप लोग को क्या करना है, इसका निगेटिव और इंट्रोगेटिव दोनों में कन्वर्ट करना है, उसके बाद आपको कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए नेक्स्ट जो है future continuous tense. Future continuous tense क्या होता है, यहाँ पर देखिए फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस, ओके। यहाँ पर देखिए this tense is use to describe actions that are ongoing और कॉन्टिन्यूइंग, ठीक है, in the future. It is commonly used in sentences by using the simple future tense of the verb with the present participle, जैसे आपका I N G हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखिए इसका डिस्कस करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर देखिए जो इसका रूल्स है इसको भी हम यहाँ पर डिटेल्स में देखेंगे, जिस प्रकार से अभी इंडेफिनिट का देखा गया है, ठीक है, इसी प्रकार से इसको भी हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए तो देखिए यहाँ पर जो हमारा फ्यूचर कॉन्टीन्यूस टेंस है इसका क्या मीन्स है, पहले इसको हम जान लेते हैं, फिर हम रूल्स को देखा डिफाइन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जैसा कि हमने यहाँ पर बता दिया कि ये जो है ये क्या करेगा, डिस्क्राइब करेगा किसको, ये ऐसे एक्शंस को डिस्क्राइब करेगा जो आपके फ्यूचर में चल रहा है या जारी रह जारी है, ठीक है, यानी कि जो आपके फ्यूचर में जारी है या चल रहा है, ठीक है, उसको ये डिनोट करेगा, उसको डिस्क्राइब करेगा, उसका वर्णन करेगा, ठीक है। और देखिए ये है जो commonly used in commonly used in sentences by using the simple future tense, यानी कि ये सिंपल फ्यूचर टेंस के साथ क्या होगा, आमतौर पर सेंटेंसेस में यूज होगा, ठीक है, इसकी जो वर्ब है। अब देखिए विद द प्रेजेंट पार्टिसिपल, और देखिए जो प्रेजेंट पार्टिसिपल है जैसे आपका यानी कि I N G form है वो हमारा पार्टिसिपल होता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल, ठीक है। तो I N G के साथ भी इसका यूज़ होता है। अब देखिए यहाँ पर हम चलते हैं रूल्स को यहाँ पर पहले डिफाइन करते हैं जो सेंटेंसेस के अकॉर्डिंग है। Assertive, negative and interrogative and interrogative negative. सबसे पहले आपका Subject आएगा, फिर उसके बाद will shall आएगा, उसके बाद देखिए इस जो कॉन्टिन्यूस है इसमें बी बस क्या हो जाता है, बी का मेंशन हो जाता है, ठीक है, बी ऐड हो जाता है, बाकी आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G आपका जो प्रेजेंट पार्टिसिपल है, ठीक है, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट और that's it आपका कंप्लीट हो जाता है। Subject नेक्स्ट अगर हम निगेटिव की बात करें बस आपका not mention हो जाता है, ठीक है, कब, तो वो हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद। इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव में आपका हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाता है, बाकी आपका एज it is है, ठीक है। इंट्रोगेटिव निगेटिव में क्या होता है, जो भी आपका आ, जो विल और शैल, देखिए यहाँ पर जो नॉट है इसको बस मेंशन कर दिया जाता है। ये दो देखिए इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, इंट्रोगेटिव निगेटिव, यानी नेगेटिव और इंट्रोगेटिव का कॉम्बिनेशन है। तो क्या करेंगे, इंट्रोगेटिव तो हमारा ये हो गया और नेगेटिव अगर नॉट लगा देंगे तो ये हमारा नेगेटिव हो जाएगा, तो बस कॉम्बिनेशन हो गया, that's it आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो ये आपका इस प्रकार से कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर देखिए कोई एक एग्जाम्पल भी लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल मान लीजिए हमने कोई सा ले लिया है कि जैसे हमने कहा कि राम किताब पढ़ रहा होगा। अब इसमें हमने आपको बताया कि यहाँ पर देखिए जो कॉन्टीन्यूस टेंस है इसमें रहा होगा, रही होगे, रहे होंगे, इस टाइप से आपका लास्ट में ऐड होता है, ठीक है। तो अब हमने क्या कहा, राम किताब पढ़ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका हम क्या बनाएंगे, तो Ram will be reading the book, okay, reading the book. तो Ram will be reading the book, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, यहाँ फुल स्टॉप, फुल स्टॉप लगा देंगे, हमारा ये जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो Ram will be reading the book, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा कन्वर्ट हो गया एक प्रकार से, यही हमारा असर्टिव है। अब अगर हम नॉट जोड़ दें इसमें, ठीक है, तो नॉट का अगर हम यूज़ कर देंगे कब, तो देखिए जस्ट जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है इसके जस्ट बाद, यानी कि will not be, ठीक है। यहाँ पर अगर हम नॉट लगा दें तो will not be हो जाएगा, तो will not be reading the book, ठीक है, नेगेटिव कन्वर्ट हो गया। अब आपको करना क्या है, तो इसको जो है आपका हेल्पिंग वर्ब पहले आ, ले आएंगे तो आपका इंट्रोगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा, नॉट को आप हटा देंगे, ठीक है। और नॉट को अगर लगा रहने देना चाहते हैं बस इसको पहले ले आइए, तो ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा इंट्रोगेटिव नेगेटिव में। तो इसका भी आप लोग देखिए कमेंट बॉक्स में आपका, देखिए आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी, तो हमको बस आपको देखिए आपको सही राह पर ले जाने के लिए आपको हिंट देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपको अगर गाइड करने वाला है तो आपको एकदम, आप अगर एफर्ट लगा देते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी। तो आप लोग भी इसका कमेंट बॉक्स में देखिए बताइए कि क्या आपका बनेगा, ठीक है।
कोई भी एक बता दीजिएगा, इंट्रोगेटिव या इंट्रोगेटिव निगेटिव, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। देखिए नेक्स्ट जो हमारा है यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है फ्यूचर परफेक्ट टेंस। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस क्या होता है यहाँ पर देखिए, तो इसको भी हम यहाँ पर डिस्क्राइब करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए अब हम इसको डिस्कस करते हैं। तो is use to refer और describe an event that will be completed some time in the future before another action takes place. It is written by using the past participle, ठीक है, of the verb with the simple future tense of the verb. अब देखिए इसका हम एकदम शॉर्ट वे में आपको इसको यहाँ पर बताएंगे ताकि आपको उसका वो एकदम माइंडसेट हो जाए, एक प्रकार से याद रहे, ठीक है। इतनी थ्योरी आपको नहीं याद रखनी, बस एक सिंपल सा फंडा याद रखना है कि देखिए परफेक्ट आ रहा है, ठीक है। परफेक्ट मतलब पूर्ण या पूरा, ठीक है, हमने आपको बताया है। तो इसके अकॉर्डिंग आपका इसी प्रकार से मीन्स भी बनना चाहिए, ठीक है, जो भी आपका मतलब है इसका, तो ये बनना चाहिए मीन्स, ठीक है, जो पूरा होने से एक प्रकार से रिलेटेड हो। तो जैसे यहाँ पर देखिए इसका मीन्स क्या है कि जो यहाँ पर देखिए जो भी इवेंट है या जो भी घटना है वो देखिए क्या होगा, कुछ मतलब एक ऐसी घटना या ऐसा इवेंट जो इस चीज़ को शो करे, इस चीज़ को डिनोट करे कि आपका पूर वो काम जो है, वो इवेंट जो है, घटना है, वो पूरा होने ही वाला है, ठीक है, मतलब एक, एक कुछ समय में पूरा हो जाएगा, तो वो हमारा होता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस, ठीक है। अब इसके हम रूल्स की यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो रूल्स देखिए यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर देखिए इसका रूल्स है असर्टिव, असर्टिव के लिए negative and interrogative and interrogative negative, ठीक है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन देखिए बार बार आपको बता रहे हैं ताकि आपको एक प्रकार से ये आपको याद रहे, ठीक है। तो देखिए असर्टिव में क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस विल और शैल, और यहाँ पर देखिए हैव का यूज हो जाता है, हैव का यूज यूज होगा, और यहाँ पर देखिए आपका वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाकी आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा, और बस आपका फुल स्टॉप लगा देंगे, कंप्लीट हो जाएगा। अब इसमें नॉट नॉट का मेंशन कर देंगे, बाकी आपका कंप्लीट हो जाएगा। आप इंट्रोगेटिव निगेटिव सब्जेक्ट से पहले आप हेल्पिंग वर्ब यूज कर देंगे, कंप्लीट। और देखिए इंट्रोगेटिव निगेटिव में आपका यही है, बाकी सब कुछ बस आपका यहाँ पर सब्जेक्ट के बाद आपको नॉट मेंशन कर देना है, आपका कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन मार्क लगाना ना भूलें ताकि आपके मार्क्स कट आउट ना हो, ठीक है। कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको डिस्कस करते हैं। तो मैंने मान लीजिए कोई एक एग्जाम्पल ले लिया कि एक प्रकार से देखिए हम क्या है, हम पढ़ एक प्रकार से पढ़ चुके होंगे, ठीक है, या मैंने कहा कोई भी एक सेंटेंस छोटा सा ले लेते हैं ताकि आपको वो समझ में आ जाए। तो हम पढ़ चुके होंगे। अब इसमें देखिए हम एक चीज़ और बता दें कि चुका होंगे, चुके होंगे, चुके होंगे, इस टाइप से हमारा आता है, ठीक है। तो अब इसमें हमने क्या बोला कि हम पढ़ चुके होंगे, ठीक है। तो we shall वी शैल यहाँ पर देखिए हमारा क्या हो जाएगा, हैव यूज़ हो जाएगा और रीड लग जाएगा, ठीक है। हैव यूज़ हो गया और रीड हो गया, ये हमारा Subject हो गया और ये हमारा क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया, यानी विल और शैल हो गया। और यहाँ पर देखिए हैव हो गया जो कि हमने बताया, और ये हमारी थर्ड फॉर्म हो गई, रीड रीड रीड, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, ठीक है, तो ये हमारा हो गया। अब यहाँ पर देखिए इसको अगर हमें निगेटिव में कन्वर्ट करना है, फुल स्टॉप लगा दीजिएगा, ठीक है। तो we shall have read, okay. यहाँ पर देखिए निगेटिव में आप कन्वर्ट करेंगे तो हमने आपको यहाँ पर देखिए क्या यहाँ पर रूल्स बताया है कि आपका हेल्पिंग वर्ब के बाद आप नॉट यूज़ कर देंगे, यानी हैव से पहले, तो यानी कि ये देखिए हम नॉट यूज़ कर देते हैं, हमारा निगेटिव में कन्वर्ट हो गया। अब अगर आप इंट्रोगेटिव कन्वर्ट करेंगे तो आप बस इसको पहले ले आएंगे, शैल हो जाएगा, शैल वी हैव रीड. अभी नॉट नहीं लगाएंगे क्योंकि हमारा इंट्रोगेटिव है ओनली। अब जब इंट्रोगेटिव निगेटिव बनाएंगे तब नॉट का यूज़ करेंगे, ठीक है, तब हमारा क्या हो जाएगा, शैल वी, यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, shall we not have read, ठीक है। तो ये हमारा इंट्रोगेटिव निगेटिव में कन्वर्ट हो गया। इसी प्रकार से नेक्स्ट देखिए आपका नेक्स्ट एंड लास्ट, लास्ट जो आपका टेंस है future perfect continuous tense. Future perfect continuous tense क्या होता है, ये लास्ट है और इसको एकदम समझना है, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले इसके मीन्स को हम यहाँ पर शो करते हैं, उसके बाद देखिए तो यहाँ पर देखिए इसका मीन्स हम जानते हैं। यहाँ पर देखिए this tense is use to describe an action that is continuing into the future and will be completed at a special या specified time in the future. यानी कि देखिए अगर हम इसका मीन्स देखें तो यह एक ऐसी घटना या ऐसे क्रिया यानी एक्शंस को शो करेगा, इसका वर्णन, एक ऐसे एक्शन का वर्णन करेगा यह टेंस कि जो क्या होगा, ऐसी घटना को ये क्या करेगा, एक प्रकार से डिस्क्राइब करेगा जो आपका फ्यूचर में कंटिन्यू है, ठीक है, कंटिन्यू है या फ्यूचर में एक स्पेसिफाइड टाइम पर ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। मतलब एक ऐसी, आप देखिए इसको हम एकदम कोरिलेट करके आपको समझाते हैं कि एक ऐसी, ये एक ऐसा टेंस है, ठीक है, जो किसी घटना को फ्यूचर में, किसी घटना को एक प्रकार से, एक, एक कोई भी हमारी घटना है वो एक प्रकार से कंटिन्यू है, चल रही है, या एक निश्चित समय बाद वो क्या हो जाएगी, पूरा हो जाएगी। तो दो के दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया, ठीक है। एक, एक समय के बाद वो क्या हो जाएगी, एक निश्चित समय के बाद पूरा भी हो जाएगी और एक प्रकार से कंटिन्यू भी है, ठीक है। तो ये आपको उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा, ठीक है। This tense is written using the future perfect tense of the verb with the present participle, ठीक है। तो इसका प्रेजेंट पार्टिसिपल, पार्टिसिपल के जो वर्ब है इसके साथ यूज हो जाएगा, ठीक है, जो भी आपका रिटर्न है, ठीक है। यहाँ पर देखिए सेंटेंस के ऊपर यहाँ पर हम डिस्कस करें इसके रूल्स को, तो देखिए क्या है uh, आपका असर्टिव, निगेटिव एंड इंट्रोगेटिव एंड उसी की सभी रूल की तरह आपका जो सेंटेंस है वो हमारा इंट्रोगेटिव निगेटिव है, ठीक है। अब हम असर्टिव की अगर हम बात करें तो Subject आएगा, विल शैल आएगा, प्लस हैव बीन आएगा, उसके बाद आपकी आपकी फर्स्ट फॉर्म हो जाएगी और आई एन जी ऐड हो जाएगा, और उसके बाद आपका यहाँ पर सिंस और फॉर, यहाँ पर देखिए इन दोनों का मीन्स है, एस का मतलब है सिंस और एफ का मतलब क्या है, फॉर, ठीक है। तो सिंस और फॉर प्लस यहाँ पर टाइम दिया होगा, ठीक है। और सेकंड अगर निगेटिव में बात करें तो बस आपको नॉट मेंशन कर देना है, विल और सेल के बाद आपका बाकी सब आपका सेम रहेगा, ठीक है। इंट्रोगेटिव में आपको हेल्पिंग वर्ब पहले ले आना है, बाकी सेम रहेगा। अब इंट्रोगेटिव निगेटिव में बस आपको नॉट यूज़ करना है, इंट्रोगेटिव में आपका कन्वर्ट हो जाएगा इंट्रोगेटिव निगेटिव में, ठीक है। तो ये आपका होता है कंप्लीट। अब हम कोई एग्जांपल एक ले लेते हैं। मान लीजिए हमने क्या कहा कि आ, कोई एक ऐसा एग्जांपल लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है, कि तुम दस दिनों से क्या होगे, यह काम करते रहोगे, ठीक है। जैसे आपने मान लीजिए रीड आप स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, तो उस उससे रिलेटेड हम कोई एग्जांपल ले लिए हैं कि तुम दस दिनों से यह काम करते रहोगे या पाँच दिनों से करते रहोगे, ठीक है। जैसे आपका देखिए ये जो लेक्चर है आपका, ये आपका फंक्शनल ग्रामर का जो यूनिट है ये आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो आप दो से चार दिन पाँच दिन तो आप मैक्सिमम पाँच दिन तो इसको रिवाइज करेंगे ही, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने क्या किया कि एग्जाम्पल ले लिया क्या कि तुम द, दस दिनों से, यहाँ पर देखिए तुम पाँच दिनों से, यहाँ आप हिंदी में लिख दीजिएगा, ठीक है, पाँच दिनों से यह काम कर रहे होगे, ठीक है, ये सॉरी करते रहोगे, करते रहोगे, ठीक है। तो ये हो गया क्या हमारा, तुम पाँच दिनों से यह काम करते रहोगे। क्या काम, जो आपका स्टडी का है, ठीक है। इससे हम रिलेट करके आपको समझा रहे हैं कि तुम क्या होगा, ये तुम पाँच दिनों से यह काम करते रहोगे। तो अब इसका हम बनाएंगे क्या, यहाँ पर देखिए हम इसका कन्वर्ट करते हैं जो आपका इसका ट्रांसलेट है इंग्लिश का, तो you will have, you will have been, यहाँ पर देखिए जगह नहीं है, हम ऊपर बना देते हैं, ठीक है, doing this work, doing this work, ठीक है। अब देखिए ऊपर लिख दे रहे हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। फॉर, अब देखिए यहाँ पर हमारा जो एक प्रकार से अनिश्चित समय पाँच दिनों से, ठीक है, कोई निश्चित डेट नहीं है, कोई निश्चित एक प्रकार से टाइम नहीं है कि ये कहता कि मान लीजिए कि पाँच दिनों से है तो वो कह देता कि इस सोमवार से, ठीक है, इस प्रकार से कह देता तो हम सिंस यूज़ कर देते, बट यहाँ पर हम फॉर का यूज़ करेंगे तो क्या हो जाएगा, फॉर फाइव डेज, ठीक है, तो फाइव फॉर फाइव डेज, तो ये हमारा क्या हो गया, ये कन्वर्ट हो गया। तो यानी कि हमारा क्या बना, you will have been doing this work for five days, ठीक है। तो ये हमारा कन्वर्ट हो गया एक प्रकार से, ये हमारा असर्टिव बन गया। अब निगेटिव में आप क्या करेंगे, तो देखिए शैल के बाद या विल के बाद आपको नॉट यूज़ करना है, तो कहाँ पर है विल और शैल, देखिए यहाँ पर, तो आपका देखिए तो शैल आपका यहाँ पर देखिए विल है, तो यहाँ पर आप नॉट यूज़ कर देंगे तो आपका नॉट यूज़ करने पर वो निगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप ये पहले ले आएंगे, ठीक है, तो विल और शैल तो आपका इंट्रोगेटिव में कन्वर्ट हो जाएगा, विल जो अगर आप पहले ले आएंगे। अब इसी में क्या होगा, विल आप पहले ले आए हैं, अब नॉट का यूज़ कर देंगे तो आपका इंट्रोगेटिव निगेटिव कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसको करिएगा ज़रूर ताकि आपकी इसके इससे क्या हो, एक प्रकार से प्रैक्टिस हो सके, ठीक है। अब प्रैक्टिस होगी तो आपको हंड्रेड परसेंट क्या होगा, एक प्रकार से समझ में आ जाएगा, जितने भी डाउट हैं वो आप क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए हमारा लास्ट का ये लेक्चर था, ठीक है, ये आपका कंप्लीट हो गया है। अब हम नेक्स्ट नेक्स्ट यूनिट के साथ मिलेंगे, ठीक है। जो भी आपकी राइटिंग या रीडिंग स्किल, ठीक है, रीडिंग तो आपकी थर्ड यूनिट है, बट आपकी जो सेकंड यूनिट है उसके अकॉर्डिंग हम आपको अब कंटिन्यू करेंगे उस सेकंड यूनिट को और आपको एकदम डिस्कस करेंगे इसी प्रकार से। और देखिए अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई तो आप अदर एक प्रकार से अदर मीडिया पे भी आप इसको सेंड कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में आप शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी समझ सकें, ठीक है। तो अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। देखिए दोनों की जो लिंक होगी वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, इंस्टा की और टेलीग्राम की।